नई सरकार बनने के बाद पहली बार मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने लाड़ली बहना योजना की राशि ट्रांसफर कर दी है। बता दें कि ये पहली किस्त है जब सरकार बनने के बाद डॉक्टर मोहन यादव ने लाड़ली बहना योजना के पैसे बहनों के खाते में सिंगल क्लिक के माध्यम से जारी किए हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने एक दशमलव उनतीस लाख करोड़ रुपए बहनों के खाते में कम लगभग पंद्रह करोड़ छिहत्तर लाख रुपए जमा किए हैं। साथ ही सामाजिक न्याय विभाग ने 12 पेंशन स्कीम के माध्यम से छप्पन लाख हितग्राहियों को 341 करोड़ ट्रांसफर किए हैं। इस दौरान सीएम मोहन यादव ने कहा कि सरकार लाड़ली बहना योजना की राशि डाल रही है, पता नहीं कांग्रेस के लोगों का पेट क्यों दुखता है। कहते हैं कि जब डाल नहीं सकते तो वादा क्यों करते हैं, और जब आज राशि भेजी जा रही है तो कहते हैं कि अब दे दी तो अगली बार देंगे या नहीं देंगे। तुम उम्मीद में बैठे रहो, हम हर बार देते रहेंगे, तुमने तो कभी दी नहीं, देने वालों पर उंगली उठाते रहो। सीएम ने कहा कि अपने बाप का क्या जाता है, राम की चिड़िया राम के खेत, खाओरी मेरी चिड़िया भर भर पेट, आपका है और आप ही को दे रहे हैं।
हमारे अपने देश के अंदर ऐसे नेतृत्व होने के ही कारण है कि जीवन के सब क्षेत्रों में सभी प्रकार के उन्नति के दरवाजे खोलने वाला तरफ कोई बढ़ा रहा है तो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बढ़ रहे हैं। कितनी अच्छी सुंदर बात करी उनने। उनने कहा कि मेरे इस देश के अंदर केवल चार श्रेणियां हैं, केवल चार जातियां हैं और चारों जातियों में उनने पूरा देश अंदर रख लिया है। उनने कहा महिला, किसान, युवा, गरीब, ये कुल चार जातियां और चारों का उत्थान हमको करना है। अब बताओ इन चारों को अगर जोड़ के इनका उन्नति कर दो तो देश में बचेगा क्या? तो ऐसे व्यक्ति के लिए, उनके अपने भाव के लिए, ये अपने यशस्वी मुख्यमंत्री के पीछे वो कहते हैं डबल इंजन की सरकार है। तो डबल इंजन, एक इंजन तो दिल्ली से चलता है और देश का दूसरा इंजन भोपाल से अपनी सरकार का बढ़ाना पड़ेगा, नहीं बढ़ाना पड़ेगा? तो अपने लिए अगर आप अपने आप के लिए सहमत है तो बताओ कैसे बढ़ाओगे, जरा जोरदार ताली बजा करके। हमारे सारे त्योहार।